हेलो नमस्कार फ्रेंड, आज की वीडियो में देखिए आपको हम बताने वाले हैं कि वाटर hot ketal किस तरह से repair करते हैं। देखिए Prestige कंपनी का ये hot ketal है जो कि ख़राब है। इसमें जब हम लाइन देते हैं और पानी डालकर इसके बेस पर रखते हैं तो ये ऑन नहीं होता है। तो देखिए सबसे पहले देखिए आपको हम दिखाना चाहेंगे। तो यहाँ से देखिए हम ऑन बटन को बार बार दबा रहे हैं, लेकिन फिर भी इसमें कोई इंडिकेट लाइन नहीं किया। तो इसे repair करने के लिए सबसे पहले देखिए आपको हम बताएंगे कि इसमें कहाँ की सप्लाई सबसे पहले चेक किया जाता है। तो देखिए सबसे पहले हम इसका बेस पर के सप्लाई चेक करेंगे कि इसका बेस पे कितना सप्लाई मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, इस कारण ये ketal ऑन नहीं हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे हम लाइन देकर मल्टीमीटर को एसी के रोड में रखें और वोल्टेज चेक किए तो यहाँ कोई सप्लाई नहीं बताया, बिल्कुल जीरो रह गया। ठीक है दोस्तों, तो देखिए इसे हम लाइन से हटा लिए और इसे repair करने के लिए और वोल्टेज को चेक करने के लिए सबसे पहले हम जहाँ पे मेन लाइन की सप्लाई ये जो मेन लीड के द्वारा जो बेस पे जाता है उसे हम चेक करेंगे कि यहाँ पे किस तरह का दिक्कत है। तो देखिए सबसे पहले इसे फटाफट हम ओपन कर लेते हैं और ओपन करने के बाद आपको हम पूरा फुल डिटेल जानकारी देंगे। तो देखिए इस तरह से हम इसे ओपन कर लिए हैं और ओपन करने के बाद देखिए इसका जो मेन लीड से जो तीन जैक लगा हुआ रहता है, इसमें से एक न्यूट्रल और एक मेन फेस रहता है और एक बॉडी अर्थ रहता है। तो देखिए यहाँ पे इसका सबसे पहले मेन लीड का सप्लाई चेक कर लेते हैं, या मेन लीड ख़राब है या इसका बेस ख़राब है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले लाइन दे दिए हैं और लाइन देने के बाद इसका दोनों जैक की सप्लाई देखिए यहाँ पे चेक कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ दो सौ तीस इकतीस वोल्ट की सप्लाई यहाँ पर मिल रहा है। इसका मतलब है कि ये मेन लीड सही है और यहाँ तक की सप्लाई भी ठीक है। तो <clears throat> करना क्या है कि इसे यहीं पे इसका फॉल्ट है तो हमें यहाँ पे ही ढूंढना है फॉल्ट को कि किस कारण से ये जो मेरा hot ketal है ऑन नहीं हो रहा है। तो देखिए कभी-कभी क्या होता है कि इसका जो प्रोड है नीचे से जो आता है जैक, ये टेढ़ा मेढ़ा भी हो जाता है या स्पार्क करके जल जाता है। लेकिन यहाँ पे हम देख रहे हैं तो देखिए यहाँ पे जला हुआ नहीं है और ये दिख रहा है कि ये काला सा होल है या तो कार्बन आ सकता है। तो देखिए हम इसे स्क्रू ड्राइवर से सबसे पहले क्या करेंगे कि इसे हम दोनों जैक को ओपन कर लेंगे और ओपन कर कर हम देखेंगे सही से कि इस जैक में क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि यहाँ तक की लाइन जो सप्लाई आती है 220 वोल्ट बोर्ड के द्वारा मेन लाइन, तो यहाँ तक की सप्लाई सही है, लेकिन बेस जब ऊपर से हम चेक करते हैं तो सप्लाई नहीं मिल रहा है। तो किस कारण नहीं मिल रहा है, तो देखिए यहाँ पे ओपन करने के बाद जब देख रहे हैं तो इसका जो जैक है, ये दोनों जैक बिल्कुल सही दिख रहा है। ये हल्का टेढ़ा सा लग रहा है लेकिन ये जैक सही है और पूरा काला होल है, इसमें कार्बन पूरा आल है। तो देखिए इस फाइल पे हम इसे दोनों को लगड़ के इस कार्बन को हम हटा लेंगे और उसी तरह से दूसरे को भी इसे हम फाइल पे घिस कर कार्बन को छुड़ा लेंगे ताकि इस तरह का फॉल्ट दोबारा ना हो और सही तरीके से इसे फिर उसमें हम इस जैक को लगा लेंगे और स्क्रू ड्राइवर से टाइट कर लेंगे दोनों जैक को बारी बारी से। तो देखिए इस पहले जैक को हम सबसे पहले यहाँ पे इस तरह से सेटिंग कर लेंगे और सेटिंग करने के बाद इसका जो पैच है इसे पैच को स्क्रू ड्राइवर से फुल टाइट कर लेंगे और टाइट सही से करना है क्योंकि स्पार्क ना करे, क्योंकि ये 1500 वाट का इसमें कॉयल लगा हुआ रहता है। तो जब वोल्टेज इसमें इन करेंगे तो लोड पड़ने के बाद जब ये स्क्रू ड्राइवर ढीला रहेगा तो स्पार्क करेगा, स्पार्क करने के बाद जलने का डर ज़्यादा रहेगा। इसलिए जब भी इसे टाइट करें तो फुल टाइट करें, ढीला नहीं छोड़ें ताकि कोई स्पार्किंग का जगह ना रहे। तो देखिए यहाँ पे इसे दोनों दोनों जैक को फुल टाइट कर लिए हैं और टाइट करने के बाद देखिए यहाँ इस तरह से यहाँ लगाएंगे कि अच्छे से सेटिंग हो। तो देखिए यहाँ पे इस तरह से जगह यहाँ पे बना हुआ है वायर का, तो यहाँ पे इसे लगा लिए। और अब देखिए इस बेस को हम सही से सेटिंग कर लिए और सेटिंग करने के बाद जो ऊपर से ये जो ढक्कन सेटिंग कर तीन स्क्रू ड्राइवर से जो कसा हुआ रहता है उसे देखिए इस तरह से हम बैठाएंगे कि ये सही से वर्क कर रहे, टेढ़ा मेढ़ा नहीं रहे। टेढ़ा रहेगा तो जब हम इस पे केटल बैठाएंगे तो इसमें लाइन की समस्या होगी, स्पार्किंग भी कर सकती है। तो इसलिए जब भी इसे लगाएं तो ध्यान दें लगाने वक्त कि देखिए पहले हम इसका बेस गलती बैठा रहे थे, पहले इसमें बैठा लेंगे।
तो देखिए इस तरह से बेस जब हम इसमें बिठाएँगे तो देखिए दोनों तरफ इस कटिंग का निशान दिया है। तो इस कटिंग के निशान में यहाँ पे इस तरह से इसे बैठा लेंगे और इस वायर को देखिए यहाँ पे ये मूव कर कर ये बाहर निकलने का जगह दिया है। तो यहाँ से मूव कर कर निकालेंगे तो ये वायर है जो खिंचाएगा भी नहीं। इस तरह से इस वायर को लॉक कर लेंगे और लॉक करने के बाद देखिए यहाँ पे इसे सेटिंग कर लेंगे और सेटिंग करके इस स्क्रू ड्राइवर से बारी बारी से सारे स्क्रू को फुल टाइट कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो देखिए यहाँ इसका तीनों स्क्रू ड्राइवर को बारी बारी से कसना है और कसने के बाद हम देखेंगे कि ये मेरा वर्क किया कि नहीं, ये जो फॉल्ट था वो बना कि नहीं। तो करना क्या है कि सबसे पहले आपको हम वोल्टेज ही टेस्ट करके दिखाएंगे। देखिए यहाँ पे ऐसे ही से नहीं कसाया था स्क्रू, तो देखिए हल्का सा इसे कैच करेंगे और इसका जो सुराख है ये देखिए सामने आ गया है। अब देखिए इस स्क्रू को हम इसमें लगाएं और स्क्रू ड्राइवर से इसे फुल टाइट कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो देखिए इस तरह से पूरा फुल टाइट हो गया है। और यहाँ देखिए आपको हम टाइट करने के बाद आपको टेस्टिंग करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे इसमें मेन लाइन इन कर लेते हैं और मेन लाइन इन करने के बाद देखिए यहाँ पे हम वोल्टेज चेक करते हैं। तो देखिए आपको हम वोल्टेज चेक करिए, देखिए यहाँ पे वोल्टेज बता रहा है। ठीक है, तो अब क्या करें कि हम इस पे केटल चढ़ाएंगे और केटल चढ़ाने के बाद ये देखिए कि मेरा वर्क हुआ कि नहीं। तो देखिए यहाँ पे केटल दे चढ़ा दिए हैं और देखिए यहाँ पे जैसे ही ऑन बटन दबाएं तो यहाँ ऑन हो रहा, इंडिकेटर शो करने लगा। इसका मतलब है कि मेरा ऑलरेडी ओके हो चुका है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए इसमें थोड़ा पानी डाल देते हैं। तो देखिए यहाँ पे पानी भी देखिए हीट होने लगा। ठीक है दोस्तों, तो यदि हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें और यदि चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज का वीडियो इतना ही, धन्यवाद।